कौन थी वो? मैं आठ मेने की प्रेगनेंट थी और अपनी डिलीवरी के लिए अपने माई की गई थी माने मुझे फोन पर बताया घर के पीछे की तरफ जो खाली जमीन थी ना वहाँ पर एक नया कमरा बनवा लिया है इतने सालों की बाद जैसी ही अपने घर में कदम रखा कुछ अलग सा लगा मा ये घर के पीछे की तरफ नया कमरा बनवाने की क्या ज़रूरत थी? अरे बिटा घर के पीछे दूर दूर तक खाली जमीन है तेरे पापा को कई दिनों से लग रहा था कि यहाँ पर एक कमरा बनवा लेंगे तो ताजा हवा मिल जाया करेगी अब तू ये सब छोड़ और चल जल्दी से दूर पी ले माम मैं थोड़ी देर में पीलूंगी आप सो जाओ मैंने दूद का गिलाज सुछा कर उस खिड़की में रख दिया पता नहीं कब आँख लगी अचानक से खिड़की के पल्लों के खड़कने की तेज आवाज आई दूद का गिलाज धडाम से जमीन पर आगिरा जमीन पर गिरते ही दूद का रंग लाल हो चुका था मैंने खिड़की से जांकर बाहर देखा चारों तरफ धुख अंदेरा था उस अंदेरी की तरफ से कुछ आवाज आ रही थी जैसे छूटे बच्चे आपस में खिल खिला कर मस्ती कर रहे हूँ इतनी रात को इतने घंगोर अंदेरे में बच्चों की आवाज कैसे आ रही है घड़ी में वक्त देखा तो ठीक बारा बजे थे देखकर मैं सन रह गई बुरी आत्मा और भोतों की कई कहानिया मैं सुन चुकी थी वक्त भी कुछ ऐसा ही था उपर से मैं प्रेग्नेंट सुना था की ऐसे वक्त में अक्सर बुरी आत्माय औरतों का पीछा करती है तो क्या मेरी पीछी भी पसीने से तर बतर बड़ी मुश्कित से जिसे कापते हाथों से मैंने उस खिड़की को बंद किया जल्दी से जल्दी उस कमरे से बाहर निकल कर मा की पास जाने के बारे में सोचा लेकिन जैसे ही दर्वासी की तरफ बल्टी लगा कोई साया हवा की स्पीर से दर्वासी की सामने से गुजर गया मेरे बल्ली में अटब कर रह गए मैं सूर से चीख कर मा को बलाना चाहती थी लेकिन वो आवास खुद मेरे कानों तक नहीं पहुच पा रही थी तो मा तक कैसे पहुचती थी खिड़की के पल्ली एक बार फिर तेर जगा के जूपे से ध्राम करते हो गया और पूरी ताकत से मैं चीख पर जानती थी मेरी चीख की आवास सुनकर कुछी सेकंड में मा वहां पहुच जाएगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं मेरा कलेजर डर के मारे भटा जा रहा था आखिर माने मेरी आवास क्यों नहीं सुनी इतनी गहरी नीन में तुमा कभी नहीं सोती ठीक पीछे खुली हुई वो खिड़की मुझ में इतनी ताकत नहीं पची थी कि मैं पलट कर उस तरफ देख भी सकूँ हवा का एक संसनाता हुआ जोका उ मैंने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिये और एक बार फिर ताकत लगा कर जोर से चीखने की कोशिश की माँ पापा मेरी आवाज उस कमरे की दिवारों से टकरा कर वापस मुझे ही सुनाई दे रही थी जितनी ताकत के साथ मैंने चीखने की कोशिश की थी कुछी देर बाद उससे कहीं ज्यादा तेज और दर्दनाक चेख मुझे सुनाई देने लगी कि आवास चीक मेरे पीछे गिलकी से आ रही थी वो आवास मेरे कानों में पिगलते हुए लोहे की तरह गिर रही थी वोन आवासों में हैवानियत थी वो आवासी किसी इंसान की नहीं है इतना मैं समझ चुकी थी काप रहे हाथों से मैंने अंधेरे में कुछ ढूडने की कोशिश की तभी अचानक मेरा हाथ बैट पर रखी टॉर्श पर पड़ा किसी तरह ताकत लगा कर टॉर्श का बटन आउन किया लेकिन ये क्या तब तक वो मेरे पास आ चुके थी उनकी गरदन टेड़ी थी और उनके हाथों के वो चाकल मेरे पेट को निशाना बनाने को तहीं मैं जोर सची की नई छोड़ दो मेरे मच्चे को मन मारो मन मारो छोड़ दो मेरे मच्चे को सुनाली सुना ले क्या हुआ बेटा तो इतने डरी हुई क्यों है उठ बेटा क्या हुआ हर्ड बढ़ा कर मैंने अपनी आँखे खोली देखा तो दिन निकलाया था मा मुझे जगा रही थी मेरा चेहरा पूरा पसीने से लथपत था क्या हुआ बेटा तुमने कोई बुरा सपना देखा क्या मैं अभी तक अपने पूरे होश में नहीं थी वो मेरे बच्चे को मार देगी मा वो लड़की मेरे बच्चे को मैंने घबरा कर अपने पीट को चुआ सब कुछ ठीक था और वो दूद जो रात को यहां पर गिर गया था उसका रंग लाल हो गया था मा ने हसते हुए दूद का गिलास मुझे दिखाया तुमने दूद पिया ही नहीं पूरा का पूरा ऐसे ही रखा हुआ है तुमसे कहा था ना सुना ली सेहत के लिए ला परवाई ठीक नहीं बिटा लेकिन मैंने तो सब पुछ अपनी खुली आँखों से देखा था यह सबना कैसे हो सकता है